आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस परिवार में, इस चैनल में, जो कि है technology video network, और मैं हूं आपका दोस्त praveen chauhan. तो दोस्तों, लोगों को अक्सर कंफ्यूजन रहता है कि भाई अब हम आखिर mobile कैसा लें, हम कौन सा Laptop लें, हम कौन सा D S L R camera लें, वगैरह वगैरह, बहुत सारे कंफ्यूजन रहता है। तो यानी मैं आपको कुछ ऐसी गाइड, ऐसी tips दूंगा जिसकी वजह से आप खुद ही अपना mobile या अपना गैजेट चुनने में सक्षम हो जाएंगे। तो दोस्तों, इतनी बढ़िया वीडियो, इतनी इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो को मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप बिल्कुल मिस मत कीजिए। तो इस वीडियो को मैं जल्दी शुरू कर देता हूं, ठीक है अभी। तो आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। जिन लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उनका बहुत बहुत शुक्रिया, और जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, देखिए आपके काम की वीडियो हमेशा बनती रहती है। प्लीज़ अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन कॉल पर सेट कर लीजिए और मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन पाए हंड्रेड परसेंट। जैसे अमेजोन का ग्रेट इंडियन फेस्टिवल चल रहा है और फ्लिपकार्ट का चल रहा है बिग दिवाली सेल, तो इस तरह इस तरह के और भी चल रहे हैं बहुत सारे आपको प्रोडक्ट सामने आ रहे होंगे, आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि आप कौन सा लें, कौन सा लें, कौन सा लें। तो उसके लिए मैं आपको कुछ गाइड, आपको कुछ tips देने जा रहा हूँ। तो जिसमें आप मैं बताऊँगा आपको Laptop के बारे में, फिर थोड़ा सा हेडफोन के बारे में बता दूंगा, फिर उसके बाद आ, मैं सोच रहा हूँ कि एक हाथ D S L R का ही बता दिया जाए। तो इस तरह से चार अभी कैटेगरी में चल रहे हैं। तो दोस्तों, ये तो थी mobile खरीदने के लिए आपके लिए गाइड। आप चाहें तो इसका एक फ़ोटो खींच के आप अपने mobile को पसंद भी कर सकते हैं। तो चलते हैं अब हमारे दूसरे प्रोडक्ट की तरफ, जो कि Laptop. दोस्तों, यहाँ पर मैंने सिर्फ दो कैटेगरी बना रखी है। पहली कैटेगरी में जैसे कि घर पे यूज़ करते हैं या फिर स्टूडेंट यूज़ करते हैं या फिर आ, मतलब इतना ज़्यादा हैवी वर्क नहीं होता है वो उन लोगों के लिए, और दूसरा वो रखा है जो गेमिंग, एडिटिंग या हैवी वर्क करते हैं उनके लिए रखा है। तो सिर्फ दो कैटेगरी मैंने यहाँ पर बना रखी है। पहली कैटेगरी आपको पैंतीस हज़ार के अंदर वाला है, दूसरी कैटेगरी आपको पिचहत्तर हज़ार के अंदर वाली है। तो सबसे पहले अगर आप पैंतीस हज़ार के अंदर वाली कैटेगरी में देखेंगे तो सबसे पहले उसका प्रोसेसर क्या हो, तो आप इंटेल कोर I three या आई फाइव उसका हो तो वो ले लीजिए। फिर उसकी जनरेशन में देखिए तो सेवन जनरेशन हो, एट जनरेशन हो, नाइन, ये तीनों ही हो तो ही आप अंडर थर्टी फाइव में जाएँ इस प्रोसेसर के साथ। अगर अंडर सेवेंटी फाइव में जाए तो आपको इंटेल का कोर आई फाइव या आई सेवन हो और उसमें जो जनरेशन हो वो एट या नाइन ही हो। और अंडर थर्टी फाइव में आपको जो रैम है कम से कम आठ जी बी होना चाहिए, और अंडर सेवेंटी फाइव में आठ या बारह जो भी आपको मिल जाए वो बेस्ट है। तो दोस्तों, अंडर थर्टी फाइव में कम से कम एक टी बी की आपकी हार्ड डिस्क हो जिसकी स्पीड जो पाँच हज़ार चार सौ आर पी एम की हो कम से कम, या फिर उसमें कम से कम पाँच सौ बारह जी बी की जो एस एस डी लगी हो, या तो सेटा भी उसमें चल जाएगी आपको क्योंकि स्पीड का इतना काम नहीं है, या फिर जो आपको एम डॉट टू वाली पी सी आई वाली वो भी चल जाएगी। तो दोस्तों, अंडर सेवेंटी फाइव में आपको कम से कम दो सौ छप्पन जी बी की जो है एस एस डी होना चाहिए, जो M dot two P C I E N V M E और टी एल सी वाला होना चाहिए। तो ये वाली आप देख के ही ले लें, और कम से कम आपको एक टी बी की हार्ड डिस्क हो जिसमें पाँच हज़ार चार सौ या फिर सात हज़ार दो सौ की आर पी एम वाली हार्ड डिस्क हो तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। जो ग्राफिक्स कार्ड है वो अंडर थर्टी फाइव में आपको कोई सा भी ग्राफिक्स कार्ड चल जाएगा, कम से कम एक ग्राफिक्स कार्ड अलग से हो तो ज़्यादा आपके लिए अच्छा है। जो एन एनवीडिया का मैक्स आता है या फिर कोई दूसरा भी हो तो कम से कम एक ग्राफिक्स कार्ड अलग से होना चाहिए। इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स इतना काम नहीं करता है तो आपको बाद में मज़ा नहीं आएगा, लेकिन अगर छोटा मोटा ग्राफिक्स कार्ड भी हुआ तो आपको इसमें बहुत अच्छा लगेगा। तो दोस्तों जो अंडर सेवेंटी फाइव है उसमें कम से कम एनवीडिया का GeForce G T X one zero five zero T I हो या फिर वन सिक्स फाइव ज़ीरो या फिर one six five zero T I या फिर उससे हायर जो भी मिल जाए वो ज़्यादा अच्छा है। कम से कम चार जी बी वाला होना चाहिए, उससे ज़्यादा मिल जाए तो आपके लिए बेस्ट है। और अगर कीबोर्ड की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर कीबोर्ड बहुत ही महत्व रखता है। तो अंडर थर्टी फाइव में अधिकतर आपको तो बिना लाइट वाले मतलब बैकलिट वाले कीबोर्ड तो नहीं मिलेंगे, तो आप उसके लिए एक छोटी सी एल ई डी एक आती है यू एस बी वाली, वो खरीद लें। लेकिन अंडर सेवेंटी फाइव वाले आप प्लीज़ बैकलिट कीबोर्ड ही प्रीफर करें, क्योंकि आपको बहुत ही मस्त काम देगा रात में अंधेरे में जो आप काम करते हैं या फिर गेम खेलते हैं तो आपको बहुत ही काम आने वाला है। और अगर आर जी बी हो तो बात ही क्या है। और अंडर थर्टी फाइव में उसका वेट जो है आपको कम से कम वाला देखना चाहिए, और जिसकी थिन वाला जितना अच्छा हो वो आपके लिए बहुत ही अच्छा हो, क्योंकि आप स्टूडेंट हैं या फिर आप घर पे छोटा मोटा काम करते हैं, इधर उधर ले जाते हैं या फिर आप ऑफिस भी ले जाते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा कैरी करना। तो आप उसका कम वेट देखिए और उसकी जो साइज़ है, जो मोटापा है वो भी देखिए कि कम से कम हो। तो अंडर सेवेंटी फाइव वालों को यहाँ पर वेट और उसके साइज़ में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि आपको जितना भारी चीज़ है मतलब आपका हार्डवेयर काफ़ी सॉलिड लगा हुआ है उसमें। और जहाँ तक ओ एस की बात करें तो अंडर थर्टी फाइव में आपको जो ओ एस मिलेगा विंडोज़ का ten single language sixty four bit का मिल जाए तो आप उस पर चले जाएँ। और अगर आपको डॉस भी मिल रहा है तो आप अलग से उसमें विंडोज़ डलवा सकते हैं, एक डेढ़ हज़ार दो में आराम से डल जाता है। और साथ में अगर आपको माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस भी मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, ये देख ले देख लीजिए। तो दोस्तों अंडर सेवेंटी फाइव में जो ओ एस हो वो आपको विंडोज़ टेन का जो सिक्सटी फोर बिट का या फिर आपको उसमें जो सिंगल लैंग्वेज का दूसरा ऑप्शन आता है वो, और माइक्रोसॉफ्ट का जो ऑफिस है वो माइक्रोसॉफ्ट के जो पूरा ऑफिस पावर पॉइंट वगैरह जो भी चीज़ें वो सारा आपको मस्ट है, होना ही चाहिए। और जो पोर्ट की बात करें तो थर्टी फाइव के अंदर आपको H D M I, U S B C और U S B three point zero अगर मिल जाए, मतलब three U S B three point zero जो है वो काफ़ी सारे होते हैं और उसमें U S B three point one भी आपको मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। और अंडर सेवेंटी फाइव में एच डी एम आई होना चाहिए, आपको U S B C type का होना चाहिए, आपको U S B three point one first generation है जो भी आपको हायर मिल जाए वो भी होना चाहिए। और बाकी जो भी पोर्ट होते हैं वो सारे पोर्ट आपको मस्ट हैं। तो दोस्तों इसके बाद जो भी है वो तो फिर तो पैसा का खेल है, जितना ज़्यादा पैसे लगाएंगे उतनी अच्छी आपको हायर स्पेसिफिकेशन और कैपेसिटी मिल जाएगी। और दोस्तों यहाँ पर Laptop के लिए जो बातें मैं आपको बता दूं कि जो डेल का है वो उसमें जी सीरीज़ के आपने देखा होगा जी थ्री या जी सेवन या जी फाइव वगैरह जो इसकी सीरीज़ चलती है उसमें आपने देखा होगा उनमें काफ़ी अच्छे आपको गेमिंग या फिर आपके एडिटिंग पर्पज़ के आपको Laptop मिल जाएंगे। अगर आप ऑफिस के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो उसके जो इंस्पिरॉन सीरीज़ है या फिर दूसरी सीरीज़ है वहाँ पर भी देख सकते हैं।
और आप अगर लेनोवो का, जैसे मैंने लेनोवो का लीजियन लिया था वाई फाइव फोर्टी, वो देख सकते हैं, या फिर लेनोवो का जो आइडिया पैड है उसमें एल थ्री फोर्टी करके गेमिंग के लिए भी वो भी बहुत अच्छा है, और भी बहुत सारे हैं। तो मैंने सिर्फ आपको उदाहरण के तौर पर समझा रहा हूँ। तो अब हम आगे चलते हैं हेडफोन की तरफ। तो दोस्तों जहाँ तक हम हेडफोन की बात करें तो मैं कुछ हेडफोन आपको सुझाना चाहता हूँ जो गेमिंग पर्पस के लिए भी है और नॉर्मल आप गाने सुनना, फिल्म देखना या फिर अपने काम करने के लिए, तो इन सब के लिए आपको काम आ सकते हैं। तो पहला जो मैंने देखा है अमेजोन में देखा है, रेड गियर का Hell Fury seven point one U S B professional gaming headphone है और जिसमें एल ई डी भी लगी हुई है और इसमें माइक भी है और ये सारा ये देखिए यहाँ पर आपको दिख जाएगा। दूसरा मैंने आपके लिए हेडफोन सजेस्ट कर रहा हूँ, सोनी का ऑफिशियल स्टीरियो गेमिंग हेडसेट है और ये V three for P S four black colour का आएगा। तो देखिए ये इस तरह का है और इसकी स्पेसिफिकेशन ऐसी है। और जो iball rocky over headphone है इसमें माइक भी आपको मिल जाएगा। तो ये सारे आपको गेमिंग के पर्पज़ से आपको अमेजोन पे या फिर आपके जो नॉर्मल काम है या म्यूज़िक सुनना है उसके लिए आपको अमेजोन पे मिलेंगे। तो दोस्तों फ्लिपकार्ट के ऊपर भी कुछ मिल रहा है जो मैंने आपको सजेस्ट करना चाहता हूँ। सोनी का जो तीन सौ दस ए पी वायर्ड हेडसेट है माइक के साथ, देखिए ये वाला है। और एक जेबीएल का है T four fifty wired headset है जिसमें माइक भी है। तो दोस्तों इनकी प्राइस के बारे में इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि इनकी प्राइस अभी शायद कम ज़्यादा होती रहती है और अभी जो डिस्काउंट काफ़ी चल रहे हैं तो हो सकता है इनकी प्राइस कम हो। जब आप ये वीडियो बाद में देखें इनके सेल ख़त्म होने के बाद तो आपको ज़्यादा लगे, तो इसलिए इनकी प्राइस के बारे में नहीं बता रहा हूँ। तो दोस्तों इन जो नामों को मैं बता रहा हूँ तो एग्जैक्टली मैं इनके बारे में नहीं बताना चाह रहा हूँ। मैं ये बोल रहा हूँ कि आप इनके आसपास ही लें, क्योंकि इनके जो ड्राइवर रहते हैं या फिर इनके जो कप्स रहते हैं या फिर इनके जो दूसरी चीज़ें रहती है, इसकी बहुत सारी चीज़ें रहती है। अगर मैं बताऊँगा तो उसके लिए बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा। सिर्फ मैंने आपको उदाहरण बता रहा हूँ। तो इसके हिसाब से थोड़ा अपने आसपास जो भी आपको ब्रांड पसंद आता है या फिर आपको हेडसेट पसंद आता है तो वो ले लीजिए आप। अब चलते हैं DSLR की तरफ। तो DSLR में मैंने सिर्फ दो ही कैटेगरी रखी है। पहले तो ये कि जो बिगिनर रहते हैं, जो सिर्फ शौकिया तौर पर फोटोग्राफी करना चाहते हैं हमेशा के लिए, तो उनके लिए। दूसरा जो सेमी प्रोफेशनल है, मतलब अब बिगिनर से अब उन्होंने बोला नहीं यार अब हमको तो अच्छी फोटोग्राफी करनी है या फिर अपना स्टूडियो वगैरह डालना चाहते हैं, तो उनके लिए। तीसरी कैटेगरी होती है प्रोफेशनल की। तो दोस्तों प्रोफेशनल को तो बताना तौबा तौबा, उनको तो मैं नहीं बता सकता, उनको सब चीज़ पता है। तो यहाँ पर सिर्फ मैं दो चीज़ बता रहा हूँ और दो मैं आपको यहाँ पर DSLR कैमरा बताऊंगा। ये सिर्फ आपको दिखाने के पर्पज़ से कि आप इस इस तरीके का इसके आसपास जो इसकी स्पेसिफिकेशन हो वो वाला, या तो निकॉन का हो या सोनी का हो या आपको कोई सा भी ब्रांड का पसंद आ रहा है तो वो ले सकते हैं। मैं फिलहाल कैनन के आपको DSLR बता रहा हूँ। तो पहला जो है canon E O S fifteen hundred D, जो twenty four point one digital S L R camera जो ब्लैक कलर। तो दोस्तों इसके साथ आपको ई एफ एस अट्ठारह पचपन का सेकंड वाला जो लेंस मिलेगा, जिसमें सोलह जी बी का आपको कार्ड मिलेगा, आपको कैरी कैश भी मिल जाएगा, तो जो आप कैरी करते हैं वाला बैग भी मिल जाएगा साथ में। तो ये देखिए यहाँ पर ये इस तरह से दिख रहा है और ये इस तरह से आपको मिल जाएगा।
तो दोस्तों आपकी जो शुरुआती फोटोग्राफी है वो अच्छी हो जाएगी। आप बोलेंगे कि नहीं D S L R क्यों ले रहे हैं, हम तो जो हॉट शॉट टाइप के जो कैमरे होते हैं जिसमें अलग से लेंस लगाना रहता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस तरह के लेते हैं तो आपको दूसरे इंटरचेंजेबल जो लेंस होते हैं वो भी लगा सकते हैं। तो आप नज़दीक वाली फोटोग्राफी कर सकते हैं, मैक्रो के भी ले सकते हैं, दूर के भी आप टेलीफोटो खरीद लें उसमें लेंस में, तो आपको ये सारी चीज़ें आसान हो जाती है। और अगर आपको बाय बाय चांस अगर आपको प्रोफेशनल बनना पड़ा तो तो आपके लिए ये वाला एक्सपीरियंस वहाँ बहुत काम आएगा। तो दोस्तों जो दूसरा D S L R है मैं प्रो, सेमी प्रोफेशनल लोगों को सजेस्ट करना चाह रहा हूँ वो तो इसका नाम है Canon E O S eighty D और इसका जो चौबीस पॉइंट दो मेगापिक्सल का इसका जो कैमरा है और इसका डिजिटल एस एल आर तो बोलेंगे ही, और इसका जो लेंस इसके साथ आता है वो आता है ई एफ एस अट्ठारह एक सौ पैंतीस का, और जो जिसका एपर्चर है थ्री पॉइंट फाइव से लेके फाइव पॉइंट सिक्स तक, जिसमें इमेज स्टेबलाइजेशन मिल जाता है, साथ में आपको सोलह जी बी की मेमोरी कार्ड भी मिल जाता है। तो देखिए ये वाला कैमरा है, इस तरह से दिखेगा। और आपको और ये कैमरा मैं इसलिए सजेस्ट कर रहा हूँ कि मेरे पास खुद के पास सेवेंटी डी है, लेकिन ये एट्टी डी उससे ज़्यादा अच्छा है और ज़्यादा अच्छा होने के कारण उसमें काफ़ी दूसरी चीज़ें भी एडवांस दे दे रखी है। तो आपको सेमी प्रोफेशनल के जो काम है, जो सारे जैसे मान लो वेडिंग वाला भी है, दूसरे काफ़ी सारे काम इससे आप आसानी से निपटा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको फिर भी प्रोफेशनल वाला कैमरा लेना है तो आप मेरा सजेशन है कि आप फुल फ्रेम वाला कैमरे की तरफ जाएं, तो आपको पता चल जाएगा। जब आप कैमरा खरीदने जाएं तो उनसे बोलिए कि भाई मैं मुझे फुल फ्रेम वाला कैमरा चाहिए, तो आपको वो प्राइस बता देगा और आपको सारे लेंस के प्राइस बता देगा। तो आप फिर सजेस्ट करना, फिर आप सोचना कि आपको लेना है कि नहीं। तो फिलहाल मैंने आपको ये दो कैमरा बताया। जो पहला कैमरा है वो लगभग पच्चीस के अंदर आपको मिल जाएगा, जो और दूसरा जो कैमरा है वो आपको अस्सी के अंदर आपको आराम से मिल जाएगा। तो दोस्तों ये तो थी कुछ मेरी तरफ से tips गाइड, जो आपको अगर कुछ चीज़ें खरीदनी है तो आपको किसी की मोहताज नहीं होना पड़ेगा। हम जैसे किसी भी यूट्यूब या फिर किसी भी technical का आपको मोहताज नहीं होना है। आप ये सारी चीज़ें देखें, आप अपना मनपसंद प्रोडक्ट खरीदने के लिए बिल्कुल स्वतंत्र हैं। भाई आपकी चीज़ें आपको कोई दूसरा क्यों थोपे, जब आप खुद ही सोच सकते हैं कि आपको क्या लेना है। ठीक है, तो दोस्तों अभी बहुत अच्छा मौका चल रहा है, फ्लिपकार्ट और दूसरे अमेज़ॉन या दूसरे लोग भी बहुत सारी छूट और डिस्काउंट दिए जा रहे हैं, तो प्लीज़ इन इनको देखिए और आप अपने मनपसंद प्रोडक्ट खरीद लीजिए अगर आपको उस वो फ़ायदेमंद डील लग रही है तो। तो दोस्तों और भी मैं आगे वीडियो लाऊंगा जिसमें आपको मैं प्रॉपर mobile और D S L R या फिर हेडफोन प्रॉपर नाम से सजेस्ट करूंगा, उनकी सारी चीज़ें बताऊंगा। फिलहाल के लिए मैं आपको ये गाइड के रूप में आपको सिर्फ स्पेसिफिकेशन या फिर आपको कुछ हिंट ही दे रहा हूं। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत लंबा बन रहा है, इसलिए मैं इस वीडियो को जल्दी खत्म करना चाहता हूँ। लेकिन जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और मेरे आने वाले वीडियो के लिए जरूर इंतजार करें। तब तक मैं आपसे विदा लेता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी को दीपावली की ढेरों शुभकामनाएं।